नमस्कार साथियों, आप लोगों का स्वागत है GAJKESARI BIOLOGY CLASSES में। और आज हम पढ़ेंगे सेल signalling के बारे में। सेल signalling देखते हैं सबसे पहले कि सेल signalling होता क्या है। तो सेल signalling जो है, signalling क्या होता है कि signalling is the exchange of information between the involve point. जो हमें पॉइंट दिए गए हैं, दो पॉइंट दिए गए हैं, उनके बीच में मैसेंजर इंफॉर्मेशन का जो एक्सचेंज है उसे हम कहते हैं signalling. जैसे कि दो सेल्स हैं तो एक सेल से सिग्नल्स निकलेंगे केमी मॉलिक्यूल्स के रूप में, और ये मॉलिक्यूल्स जो होंगे इंफॉर्मेशन को लेकर जाएँगे टारगेट सेल तक। तो इस पूरी प्रोसेस को हम कहते हैं signalling. ठीक है, तो इसमें क्या दिया हुआ है कि टू ट्रांसमिट पर्टिकुलर सिग्नल या message from one point to another, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक, एक सेल से दूसरे सेल तक इंफॉर्मेशन को, सिग्नल को, मैसेज को ले जाने की जो क्रिया है, ट्रांसमिट करने की जो क्रिया है, उसे हम सेल signalling कहते हैं, signalling कहते हैं। All cells receive and respond to signals from their surroundings. तो सभी सेल्स जो होती हैं वो या तो रिसीव करती हैं या रेस्पॉन्ड करती हैं, रिसीव करती हैं और रेस्पॉन्ड करती हैं सिग्नल्स के प्रति, सराउंडिंग में जो सिग्नल्स होते हैं उनके प्रति रेस्पॉन्ड करती हैं। जैसे कि कोई एक सेल है, कोई ग्लैंड्स है, तो वो अपने सिग्नल्स को या हार्मोन्स को भेजेगी और टारगेट सेल तक हार्मोन्स जाएगा और वहाँ जाके उसे इंफॉर्मेशन देगा और को, कोई एक निश्चित प्रोसेस को कंप्लीट होगी, बायोलॉजिकल प्रोसेस इसमें कंप्लीट होगी। तो इसे कहते हैं signalling, cell signalling. Communication between the cells, इसे हम कह सकते हैं कम्युनिकेशन बिटवीन द सेल। दो सेल्स के मध्य में या कई सेलों के बीच में कम्युनिकेशन को हम सेल signalling कहते हैं। स्टेजेस जो होते हैं सेल signalling के वो कैसे होते हैं? रिसीविंग, रिसीविंग होंगे, ट्रांसडक्शन, उसके बाद ट्रांसडक्शन आएगा, फिर रेस्पॉन्स आएगा। अर्थात क्या होगा कि कोई एक एक सेल होगी जो मॉलिक्यूल्स को, सिग्नल मॉलिक्यूल्स को भेजेगी और ये सिग्नल मॉलिक्यूल्स जो हैं दूसरे सेल्स पर, जो टारगेट सेल है उस पर उसके द्वारा रिसीव होंगे। उनकी उस टारगेट सेल के ऊपर रिसीवर पाए जाएँगे जिसके द्वारा सिग्नल्स रिसीव होंगे, इसे कहेंगे रिसीविंग। उसके बाद क्या होगा कि जो रिसीविंग के बाद जो उस सेल के अंदर जो पाथ है, जो भी क्रिया रिएक्शन का जो पथ है, उसमें जो भी एंजाइम्स हैं या कुछ और प्रोसेस, कुछ भी और चीज़ें हैं, उनका एक्टिवेशन होगा। तो इसमें जो भी मॉलिक्यूल्स होंगे उनका सेल के अंदर एक्टिवेशन होगा। उस इसका मतलब क्या है, एक्टिवेशन होने का मतलब है कि जो मॉलिक्यूल्स आए थे, सिग्नल मॉलिक्यूल्स आए थे, उन्होंने रिसेप्टर पर जाकर रिसीव हो गए। रिसीव होने के बाद जो इनएक्टिव पड़ी हुई पड़े हुए मॉलिक्यूल्स है वो एक्टिव, एक्टिव किया जाएगा उन्हें। तो ये कहा, कहा जाएगा ट्रांसडक्शन, मॉलिक्यूल्स इंफॉर्मेशन का ट्रांसडक्शन हुआ।
एक्टिव होने के बाद फिर उस रेस्पॉन्स जो टारगेट सेल है वो उसको एक बायोलॉजिकल रेस्पॉन्स देगी। कोई नई जो भी जो भी नया मॉलिक्यूल्स बनना है, नई सेल्स बननी है या कोई कोई भी नई फ़ंक्शन होना है बायोलॉजिकली, वो biological response cell target cell द्वारा दिया जाएगा। तो इसमें रिसीविंग होता है, टारगेट सेल द्वारा, रिसेप्टर द्वारा रिसीविंग होती है सिग्नल्स की, सिग्नलिंग मॉलिक्यूल्स की। उसके बाद ट्रांसडक्शन होता है, अर्थात जो इनएक्टिव पड़े हुए मॉलिक्यूल्स हैं उनको एक्टिव किया जाता है। इसके बाद रेस्पॉन्स दिया जाता है, रेस्पॉन्स फाइनली रेस्पॉन्स आता है। तो इस ये तीन क्रियाएँ होती हैं, इन तीनों क्रियाओं को मिलने पर ही जो signalling की स्टेज कंप्लीट हो पाती है। Ligands, the the ligands is the signalling molecules. Signalling molecules जो होते हैं वो क्या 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 होते हैं, लिगेंड्स कहलाते हैं। जो सेल्स signalling मॉलिक्यूल भेजती है, अर्थात वो क्या भेज रही है, लिगेंड्स को भेज रही है। तो लिगेंड्स क्या क्या हो सकते हैं, हार्मोन्स हो सकते हैं, जैसे कि ग्लैंड्स हैं वो हार्मोन को भेजती हैं, और हार्मोन्स को तो हार्मोन्स क्या हो गए, लिगेंड्स हो गए या signalling मॉलिक्यूल्स हो गए। ये हार्मोन्स अपने टारगेट पॉइंट पर, टारगेट सेल्स पर जाएँगे और वहाँ जाके जो इनएक्टिव इनएक्टिव हैं प्रोटीन्स, उस प्रोटीन को एक्टिव करेंगे। एक्टिव करने के बाद जो फंक्शन होना है, जो रेस्पॉन्स होना है, वो रेस्पॉन्स दिखाई देगा। ऐसे ही ग्रोथ फैक्टर्स जो होते हैं ये भी लिगेंड्स होते हैं, सेल्स टारगेट सेल पर जाते हैं और वहाँ आकर सेल्स की ग्रोथ में हेल्प करते हैं। बाई ट्रांसडक्शन द्वारा ट्रांसडक्शन होता है, उसके बाद फिर वहाँ रेस्पॉन्स आता है, ग्रोथ ग्रोथ उसकी सेल्स की ग्रोथ होती है। साइटोकाइन होते हैं, स्टीरॉइड हो सकते हैं, पॉलीपेप्टाइड हो सकते हैं, ठीक है। तो ये क्या होते हैं, लिगेंड्स होते हैं। और नेक्स्ट देखते हैं क्या लिखा है कि signalling molecules which are released by producing cells, producing cells reach the reach पहुँचते हैं। तो जो signalling मॉलिक्यूल्स हैं वो प्रोड्यूसिंग सेल्स से निकलती हैं, रिलीज होती हैं, उसके बाद रीच एंड पहुँचती हैं एंड ट्रांसफ़र किसी टारगेट सेल पर पहुँचती हैं और वहाँ ट्रांसफ़र होते हैं। Biological signals to for to their target cells, target cells पर बायोलॉजिकल सिग्नल्स पहुँचते हैं to initiate specific cellular response. एक स्पेसिफिक सेल सेलुलर रेस्पॉन्स को बनाने के लिए, इनिशिएट करने के लिए टारगेट सेल पर बायोलॉजिकल सिग्नल्स जाकर ये बायोलॉजिकल सिग्नल जो होते हैं लिगेंड्स ये पहुंचते हैं। तो ये सब सेल signalling के, के अंतर्गत आती है कंडीशंस, ये सभी क्या आता है, signalling कहलाती है। तो signalling मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं कि प्रोड्यूसिंग सेल से निकलते हैं और टारगेट सेल तक पहुंचते हैं, वहाँ जाकर वहाँ जाकर स्पेसिफिक सेलुलर रेस्पॉन्स को इनिशिएट करते हैं, प्रारंभ करते हैं।
नेक्स्ट आता है कंडीशन ऑफ signalling. Signalling की क्या कंडीशन होनी चाहिए? Receptor activated by ligands, ligands द्वारा रिसेप्टर को एक्टिवेट किया जाता है। The receptor cause a change in the target cell. Receptor की, रिसेप्टर को एक्टिवेट किया जाता है जिसकी वजह से रिसेप्टर क्या काम करता है, सेल में चेंजेस लाता है और टारगेट सेल में चेंजेस लाता है और रेस्पॉन्स, तब जाके रेस्पॉन्स आता है, तब जाके टारगेट सेल का रेस्पॉन्स एक्स रेस्पॉन्स आता है और अपनी जो भी फंक्शन है, जो भी फाइनली फंक्शन है उसको वो एक्सपोज कर पाता है। Sending cells have ligands. Sending cells जो होती है वो बायोलॉजिकल जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उनको कहते हैं लिगेंड्स। लिगेंड्स रखती है, जबकि रिसीवर सेल्स जो होती है उसके पास रिसेप्टर होते हैं। रिसीवर सेल के पास हमेशा रिसेप्टर्स होते हैं और सेंडिंग सेल्स या प्रोड्यूसिंग सेल्स जो होती है उसके पास लिगेंड्स होते हैं। आगे देखते हैं signalling molecules. Signalling molecules कितने प्रकार के होते हैं? signalling मॉलिक्यूल्स दो प्रकार के होते हैं, एक्स्ट्रा सेलुलर मॉलिक्यूल्स और intra cellular molecules. Extra cellular molecules वो होते हैं जो सेल के बाहर होते हैं, जैसे कि डायग्राम में दिख रहा है। ये जो मॉलिक्यूल्स हैं ये क्या है, इंट्रा सेलुलर इंटरसेलुलर signalling मतलब एक्स्ट्रा सेलुलर मॉलिक्यूल्स हैं। तो ये दो सेल्स दिखाई गई हैं, दोनों सेल्स के भी बाहर एक्स्ट्रा सेलुलर मॉलिक्यूल्स हैं। इंट्रासेलुलर मॉलिक्यूल्स वो होते हैं जो सेल के भीतर होते हैं, इंट्रासेलुलर मॉलिक्यूल्स कहलाते हैं। तो एक्स्ट्रा सेलुलर मॉलिक्यूल्स कौन कौन से होते हैं? प्रोटीन हो सकती है, पेप्टाइड हो सकते हैं, हार्मोन हो सकते हैं, साइटोकाइन, एंट्रोलिन, एड्रेनलिन हो सकते हैं, थायरॉक्सिन, प्रोस्टाग्लैंडिन, प्रोस्टाग्लैंडिन और एक्सेट्रा हो सकते हैं। इंट्रासेलुलर जो मॉलिक्यूल्स हैं जो सेल के भीतर होते हैं, कैल्शियम आयन हो सकते हैं, कार्बोहाइड्रेट हो सकते हैं, सी ए एम पी हो सकता है, जी सी जी एम पी हो सकता है। ठीक है, तो ये इंट्रासेलुलर मॉलिक्यूल्स हो सकते हैं, सेल के भीतर वाले मॉलिक्यूल्स होते हैं जो सिग्नल देने का काम करते हैं। इंटरसेल, ये दो शब्द और हैं, intercellular signalling, intracellular signalling. Intercellular signalling का मतलब होता है ऐसी signalling जो दो सेल्स के बीच में होती है, दो सेल्स के मध्य में होती है, अर्थात सेल्स के बाहर होती है। कम्युनिकेशन बिटवीन द सेल्स, दो सेल्स के बीच में कम्युनिकेशन करने के लिए जो signalling होती है उसे इंटरसेलुलर signalling कहते हैं। जबकि इंट्रासेलुलर signalling जो होता है वो एक सेल के भीतर ही signalling चेन को कहते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार हमने क्या देखा कि जो एक्स्ट्रा सेलुलर मॉलिक्यूल्स हैं वो सेल के बाहर के वाले होते हैं, इंट्रासेलुलर मॉलिक्यूल्स जो है सेल के भीतर वाले मॉलिक्यूल्स होते हैं। इंटरसेलुलर signalling दो सेल्स के मध्य की कम्युनिकेशन को कहते हैं, और जबकि इंट्रासेलुलर signalling सेल के अंदर के signalling, सेल के अंदर की signalling चेन को कहते हैं।
इसके बाद आता है कि ये signalling मॉलिक्यूल्स जो होते हैं वो दो प्रकार के हो गए, एक्स्ट्रा सेलुलर मॉलिक्यूल्स और intra cellular molecules. Extra cellular molecules जो होते हैं ये दो काम करते हैं, एक तो बाहर एक्स्ट्रा सेलुलर सिग्नल का देते हैं, मतलब बाहर की तरफ सिग्नल दे रहे हैं, एक सेल से दूसरे सेल तक सिग्नल पहुँचा रहे हैं, एक्स्ट्रा सेलुलर सिग्नल्स कहलाते हैं। एक्स्ट्रा सेलुलर सिग्नल हैं ही और extra cellular extra cellular signal का काम कर रहे हैं। मॉलिक्यूल्स एक्स्ट्रा सेलुलर मॉलिक्यूल्स हैं और एक्स्ट्रा सेलुलर सिग्नल का काम कर रहे हैं। लेकिन ये एक रेस्पॉन्स और करते हैं, जब ये टारगेट सेल पहुँच जाती हैं तो बाहर जाके इंटर सेलुलर सिग्नल को भी प्रेरित करते हैं, उसे इनिशिएट करते हैं। जबकि इंट्रा सेलुलर सिग्नल जो होते हैं वो केवल सेल के अंदर होते हैं और ये सेल के अंदर ही इनिशिएशन करते हैं, signalling का सिग्नल को देते हैं। ठीक है, सिग्नल मॉलिक्यूल्स जो होते हैं वो सिग्नल मॉलिक्यूल जो बाइंड टू सिग्नल मॉलिक्यूल्स जो होते हैं वो सबसे पहले क्या करते हैं, bind to the receptor of the target cell. Target cell के रिसेप्टर पर जाकर बाइंड करेंगे। उसके बाद इंट्रासेलुलर रेस्पॉन्स होगा, सेल के अंदर रेस्पॉन्स आएगा रेस बाई इंटरनल मॉलिक्यूल, जो उसके इंटरनल मॉलिक्यूल हों वो एक्टिव हो जाएँगे और एक्टिव होने के बाद टारगेट सेल के जो इंटरनल मॉलिक्यूल है एक्टिवेट हो जाएँगे। उसके बाद सेल में के अंदर रेस्पॉन्स आना शुरू होगा। इस, इसको हम कहते हैं ट्रांसडक्शन। इसके बाद क्या होगा, बायोलॉजिकल इफेक्ट हमें दिखाई देगा, बायोलॉजिकल इफेक्ट दिखाई अर्थात रेस्पॉन्स हमें दिखाई देगा। Function of intercellular signalling, intercellular signalling क्या क्या फंक्शन होते हैं, मेटाबॉलिक फ्लक्सेस हो सकते हैं, cell division, growth, differentiation, development और प्रोसेस सेंसरी इंफॉर्मेशन, ये सा, और इसके अलावा और भी अन्य signalling, inter signalling molecules के inter signalling inter cellular signalling के फंक्शन हो सकते हैं। सेल कम्युनिकेशन किसके द्वारा होता है, सेल का जो कम्युनिकेशन होता है मैसेंजर सब्सटेंसेस द्वारा हो सकता है, गैप जंक्शन द्वारा हो सकता है, सरफेस प्रोटीन द्वारा हो सकता है और इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स द्वारा होते हैं हो सकता है। ठीक है, तो आज, आज हम यहीं पर इस अपनी वीडियो को समाप्त करते हैं। इसके, इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो लेकर आएँगे। तो अब वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं। अगर आपको हमारे समझ वीडियो समझ में आया हो, अच्छा लगा हो, लाइक करिए, शेयर करिए अपने साथियों के साथ, और पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब अवश्य कर लें।